Aaj ki Charchaa में आपका स्वागत है। sanppy girls के नाम से मशहूर Sapna Choudhary, उनका, उनकी जेठानी और एक और व्लॉगर हैं अलका, उनके साथ में एक विवाद चल रहा है और ये घरेलू विवाद है जो बार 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 सामने आ रहा है, दौर थमने का नाम नहीं ले रहा है। अब जो नया खुलासा हुआ है वो ये हुआ है कि उनकी जो जेठानी है यानी कि रेखा, उन्होंने व्लॉग डाला है और व्लॉग डालने के बाद में उन्होंने बहुत एक गंभीर आरोप लगाए हैं और ये आरोप इस बार जो लगाए हैं वो सपना जी के ससुर पर लगाए हैं। उनका कहना ये है कि जो उनके ससुर हैं वो अब उनके व्लॉगों में दिखाई नहीं दे रहे हैं और इस तरीके से सपना ने उनको घर से निकाल दिया है, यानी सास ससुर को निकाल दिया है। और साथ में ये भी दावा करती हैं अगर अभी, क्योंकि वो काफ़ी दिन से उनके व्लॉगों में दिखाई नहीं दे रहे, तो हो सकता है कि जल्दी ही उसको निकाल दिया जाएगा। अब वो कहाँ जाएंगे? अब वो बहन के घर आएंगे? ना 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 ना, बहन के घर नहीं आएंगे, क्योंकि यहाँ मैं नहीं आने दूंगी, क्योंकि ये घर मेरा है। तो कुल मिला के वो यहाँ पर ये कहना चाह रही हैं कि सपना जी के जो सास ससुर हैं उनसे अब उनकी नहीं बनती है और उन्होंने उनको घर से निकाल दिया है। ये कोई पहली बार नहीं है कि वो इस तरह की एलिगेशंस और ये सब चीज़ें बोल रही हैं। ये एलिगेशन उन्होंने पहले भी लगाए थे, ख़ासतौर से राजवीर की मौत को लेकर लगाए थे। हाँ, उनके जो उससे पहले पति थे सूरज, उनकी मौत को लेकर भी उन्होंने एलिगेशन लगाए थे। तो इस तरीके से वो लगातार एलिगेशन जो है, एलिगेशन पे एलिगेशन लगाए चले जा रही हैं Sapna Choudhary की तरफ। जहां Sapna Choudhary ने उनके इन एलिगेशन से परेशान होकर उनके खिलाफ जो है थाने में जाकर FIR दर्ज कराई और उसको दिखाया भी, व्लॉग में भी दिखाया, सरेआम सबको बताने की कोशिश करी कि उन्होंने किस तरह से लीगल एक्शन लेने की कोशिश की है। और हाँ, अपने वकील के थ्रू भी वो कुछ एक्शन लेना चाहती हैं। तो इस तरह से जब उन्होंने दिखाया था और साथ में ससुर भी उनके साथ में थे और ससुर जो है नाम लेकर बोल रहे थे और उसमें उन्होंने दोनों का जिक्र किया, अलका का जिक्र भी किया, रेखा का जिक्र भी किया और ये भी कहा कि वो उसके उनके साथ में हैं। तो ये सब चीज़ें उन्होंने दिखाई। तो उसके जवाब में पहले उनका video आया, यानी कि रेखा जी का video आया कि तुम कर लो और हम जो है इससे डरने वाले नहीं हैं और अभी तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं खुलासा करूंगी और तुमने गलत किया है। तुमने जो गलत किया है वो ये गलत किया है कि सोशल मीडिया पर मेरी सास को लाकर तुमने गलत किया है, उसको सामने ला के गलत किया है। कभी मैंने आपके जो है इन सबको यूज़ नहीं किया और आप ही हो जो मेरे पति के पीछे लगी हुई हो और आप उनके पीछे लगकर अपना मकसद हल करना चाहती हो। तो कुल मिला के इशारा इशारों में उन्होंने बड़े गंभीर आरोप उस टाइम में भी लगाए थे और उसके बाद में आज फिर दोबारा से वो सामने आई हैं अपनी एक छोटी सी, पहले उन्होंने एक शॉर्ट बनाई और शॉर्ट बनाने के बाद में फिर व्लॉग लेकर आई। उसमें वो बड़े मजाकिया अंदाज में और बड़े ताने देने वाले अंदाज में उनके ससुर जी को मामा शकुनी मामा शकुनी कहकर बात करती हैं। अच्छा नहीं लगता, बुजुर्ग हैं, अगर कहीं पे भी कोई गलत बात हुई है तो आप सभ्य तरीके से भी बात कर सकती हैं, हालांकि ऐसी कोई बात है नहीं। ये उनका पक्ष है, वो अपना पक्ष रखना चाह रही हैं कि भाई किस तरह से, क्योंकि सपना ने इस, इस तरह से वार किया है तो वो भी कोई ना कोई एलिगेशन लगा कर इस चीज़ को दूसरी तरफ घुमाने की कोशिश करेंगी। और साथ साथ जो है वो ये कहना चाह रही हैं कि उनके जो ससुर हैं, ससुर भी ठीक नहीं है और ससुर ने बहुत गलत किया है। और गलत क्या किया है वो ये कहना चाह रहे हैं कि जो उनके जो भाई है, ससुर का जो भाई है, यानी कि सपना के चा, चाचा ससुर जो हैं, उन्होंने उनके साथ में अच्छा नहीं किया है। उनकी जो है हिस्सा जो है, उनका जो हक है वो मारा हुआ है। साथ साथ वो ये भी कहना चाहती हैं, एक इसमें ये एलिगेशन भी लगा रही हैं कि वहाँ पर उनकी जो बहू है, उनके जो गहने हैं वो भी इन्होंने हथियार रखे हैं, यानी कि जो मामा हैं, मामा मीन्स इनके ससुर, यानी सपना के ससुर, उन्होंने ये सब चीज़ें ली हुई हैं और इस तरीके से वो गलत हैं, गलत आदमी हैं और गलत तरीके का करते हैं। तो ये सारी चीज़ें वो यहाँ सामने लाकर उनको जो है बेइज्जत करना चाहती हैं। कुल मिला के ये जो लग रहा है सारा किस्सा, ये इसी बात का लग रहा है कि सोशल मीडिया पर लाकर आप अपनी भड़ास निकाल रही हैं, ये सब कर रही हैं, जबकि पिछले व्लॉग में आप अपने उसके बारे में भी, पति के बारे में भी बात कर रही थी जिनसे कि आपका डाइवोर्स का केस चल रहा है। देखिए, जिनके घर, ये कहते हैं ना, जिनके घर शीशे के होते हैं वो दूसरों को पत्थर नहीं फेंकते। तो इस तरीके से हम तो यही कहना चाहेंगे कि आप पहले अपना घर संभालिए, किसी तरीके से अपने हस्बैंड और इन सब के साथ में ठीक कीजिए। आपके साथ एक छोटा बच्चा भी है तो ठीक है, आप समर्थ हैं। हालांकि यहाँ पे ये भी सवाल उठाया गया था सपना के द्वारा कि वो झोला छाप डॉक्टर हैं, तो वो यहाँ पर चैलेंज भी कर रही हैं कि अगर ऐसा है तो ब्लॉगिंग तो मैंने शुरू कर दी है जो तुम करती हो, हाँ, लेकिन वो डांस करना मुझे नहीं आता जितना तुम डांस करती हो, पर ब्लॉगिंग अगर तुमने शुरू कर दी तो ब्लॉगिंग मैंने भी शुरू कर दी है, पर अगर तुम ऐसा, मैंने ऐसा करना शुरू कर दिया तो तुम मेरी तरीके से डॉक्टर बन के दिखाओ किस तरह से आप पाँच साल की तपस्या करोगे, नीट के एग्ज़ाम दोगे और फिर ये सब करोगे। तो इसके लिए बहुत कुछ पढ़ना पड़ता है, बहुत किताबें पढ़नी पड़ती है, बहुत टाइम लगाना पड़ता है, तब जाके ऐसा करता है। आप ऐसा कहाँ कर सकते हैं? तो ये भी चैलेंज उन्होंने उसको देने की कोशिश करी अपने इस छोटे से व्लॉग में। आज के व्लॉग में वो बिल्कुल अलग ही अंदाज में दिखाई दी, जबकि इससे पहले जो व्लॉग बनाए थे उसमें वो दुखी दिखाई देती थी, प्रताड़ित दिखाई देती थी, अपने आप को बेचारा दिखाने की कोशिश करती थी। लेकिन इस बार वो सच संवर के आई हैं और साथ में उन्होंने पूरे तरीके से हमला बोला है और बड़े ही गलत कहना चाहिए नज़रिए से या कहिए अंदाज से, उनके शब्दों में भी वही सब है। देखिए, आज आपके फैमिली के रिश्ते जो ना ठीक नहीं चल रहे हैं और आपके अपने रिश्ते भी अपने घर में ठीक नहीं हैं, क्योंकि सास जो है आपकी वो तो सामने आई चुकी हैं सोशल मीडिया पे। जब पिछली बार सपना ने फ़ोन कॉल करके, वीडियो कॉल करके दिखाया था। तो आप पहले ना अपने घर ठीक कीजिए और उसको अच्छी तरह सजाइए, संवारिए और वो सब कीजिए, बजाय इसके कि आप दूसरे के घर में जाके ये सब चीज़ें करें। अरे दूसरे का मामला है, वो दूसरा अपने आप संभालेगा जो भी कुछ करेगा, लेकिन आप अपने उसको संभालिए। हाँ, जब ये रिश्ते आज की डेट में ख़राब चल रहे हैं, मान लीजिए आपने कोशिश करी, अच्छा किया और आप अपने रिश्ते संवार लिए, तो किस तरीके से आप उन बुज़ुर्ग का सामना करेंगे, यानी सपना के ससुर का सामना करेंगे, जो बेसिकली देखा जाता है आपके मामा जी लगते हैं, यानी मामा मामा ससुर लगते हैं। तो ऐसे में ये चीज़ें अच्छी नहीं लगती। आप कम से कम इस तरह की सभ्य और मर्यादा के तरीके से भी आप अपनी बात रख सकती हैं और अपनी बात कह सकती हैं कि आपने ये जो मामा जी ये ठीक नहीं किया है। आप शकुनी मामा का नाम लेकर इस तरीके से उनको प्रताड़ित करने की कोशिश कर रही हैं, जो बिल्कुल ही गलत है। और दूसरा, ये जो व्लॉगर्स हैं, ये सारी सारी चीज़ें पता नहीं क्यों सोशल मीडिया पे ही लेकर आते हैं। जैसे यहाँ हम सब लोग जो है, बाकी व्यूवर्स जो है, सब लोग जज बैठे हैं, हम हम जज करके ये बताएंगे आपने बिल्कुल ठीक किया और आपने बिल्कुल गलत किया। और पता नहीं कैसे subscriber यानी व्यूवर्स भी ऐसे हैं जो रेखा के इतने ज़बरदस्त तरीके से subscriber बढ़ते चले गए, बढ़ते चले गए। मतलब समझ में नहीं आता कि आप किसका पक्ष ले रहे हैं, किसका नहीं ले रहे हैं। इसका मतलब तो ये है कि कम से कम इतने लोग उनको सही मानते हैं। और दूसरी बात ये है कि अगर वो सही हैं, हमें नहीं पता कि कौन सही है कौन नहीं है, लेकिन अगर वो सही है तो जितने एलिगेशन लगाते हैं तो उनको विद प्रूफ जो है सामने लाएं, और अगर नहीं ला सकते तो इस तरह से मनगढ़ंत बातें कह के ये सब जो है ख़राब ना करें इसको। और इस तरह से youtube प्लेटफॉर्म जो है गंदा होता है, आपके रिश्ते गंदे होते हैं, आप मर्यादाओं से को लांघते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है आप इन मर्यादाओं का पालन कीजिए और इन रिश्तों को सुधारिए। अभी आप ऐसा करेंगे, कल को दूसरी तरफ से भी एक व्लॉग आएगा जो आपके ख़िलाफ़ होगा, हो सकता है वो और भी ज़्यादा गंदगी उगलें आपके ख़िलाफ़। तो इस तरह से कुल मिला के ये है ना कि इस गंदगी में तो गंदगी ही निकलेगी ना। तो कुछ अच्छा ही डालने की कोशिश कीजिए, चुप रहने की कोशिश कीजिए, अपने बच्चे के साथ खेलने की कोशिश कीजिए, अपने पति के साथ में सुलह करने की कोशिश कीजिए, अपने सास ससुर को मनाइए, उनसे माफ़ी मांगिए, वो बड़े हैं, अगर गलती किसी की भी हो आप माफ़ी मांगेंगे तो छोटे नहीं हो जाएंगे। इस तरीके से आप अपना कम से कम कोशिश कीजिए इस सबको सेट करने की, जिससे कि लाइफ आपकी स्मूथ चले। तो इन सेंसेशनल जो न्यूज़ ये फैलाने की कोशिश करते हैं, इसके बाद हम ये पॉडकास्ट को ख़त्म करते हैं। मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में। ये पॉडकास्ट आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और शेयर कीजिए, और खुश रहिए और अपने लोगों का ख्याल रखिए। शुक्रिया, धन्यवाद, thank you.